ये लेबनान सीरिया का बॉर्डर है और सामने इज़राइल के टावर हैं। टावर पर छोटे रडार भी लगे हैं, कम्युनिकेशन सिस्टम भी लगे हैं और सर्विलांस कैमरे भी लगे हैं। तभी झाड़ियों में से निकलती है एक स्नाइपर की राइफल और फिर देखिए क्या होता है। पहले रडार पर गोली फायर होती है, फिर कम्युनिकेशन सिस्टम तोड़ा जाता है, फिर सर्विलांस कैमरे पर गोली पड़ती है। यह सब कुछ इज़राइल लेबनान बॉर्डर पर हो रहा है। इज़राइल डिफेंस का पूरा निगरानी स्ट्रक्चर hezbollah ने उखाड़ना शुरू कर दिया है। लेकिन इसके बाद जो होता है वो नेतन्याहू को डरा देगा। ये हनीता बॉर्डर पॉइंट है। यहां एक मिसाइल निकलती है और सीधे बॉर्डर पर खड़े इज़राइल के मरकावा टैंक को फोड़ देती है। एक बार देखिए हमला कैसे होता है। धुआं छटता है तो इज़राइल के बाकी टैंक भागने लगते हैं। दूसरा वीडियो दुहैरा बॉर्डर पॉइंट से आया है। यहां भी इज़राइल का मरकावा टैंक घूम रहा था और फिर होता है एक बड़ा हमला। Hezbollah anti tank missile fire करता है। मिसाइल टैंक की तरफ बहुत तेजी से बढ़ती है और इज़राइल के मरकावा में बहुत बड़ा धमाका होता है। लेबनान बॉर्डर पर इज़राइल के टैंक पर हमलों का वीडियो बहुत डराने वाला है। इजरायली टैंक के ऐसे तबाह होने की तस्वीरें जब ईरान पहुंची तो वहां के विदेश मंत्री ने बहुत खतरनाक बयान दे दिया। हुसैन आमिर अब्दुल्लाहियां ने कहा कि अगले कुछ घंटों में इज़राइल पर बड़ा हमला हो सकता है। hezbollah की तरफ इशारा करते हुए ईरान ने कहा है कि अगर ईरान और लेबनान ने इज़राइल को जवाब नहीं दिया तो इज़राइल की सेना तेहरान और बेरूत पर कल हमला कर देगी।
صورت تداوم جنایات جنگی رژیم کودک کش اسرائیل علیه ساکنان غیر نظامی غزه هر احتمالی متصور هست.
इसमें कोई शक नहीं कि इज़राइल की फौज जिस तरह से गाजा को हजारों टन बम मारकर समतल कर रही है, इसने ईरान को बहुत ज्यादा बेचैन कर दिया है। ईरान ने पूरे पश्चिम एशिया का एक एक इंच नापकर इज़राइल की ताकत का पूरा अंदाजा लगा लिया है।
इज़राइल और लेबनान बॉर्डर पे बहुत कुछ ऐसा हो रहा है जो युद्ध को गाजा बॉर्डर से निकाल कर इज़राइल और लेबनान के बॉर्डर तक ले जाए और hezbollah से एक नया फ्रंट खोल दे। गाजा में पहले से ही खूब बमबारी और गोलीबारी की जा रही है, लेकिन hezbollah के आने से एक नया फ्रंट खुल जाएगा और दो फ्रंटों पे इज़राइल पूरी लड़ाई लड़ेगा।
इज़राइल पर हमले का खतरा इसलिए बढ़ गया है क्योंकि ईरान के supreme leader Ayatollah Ali Khamenei ने अमेरिका तक को चेतावनी जारी कर दी है। अली खामनेई ने कहा है कि अगर गाजा में इज़राइल के जुल्म खत्म नहीं हुए तो दुनिया की कोई ताकत मुसलमानों को रोक नहीं पाएगी। हमास के हमले के बाद ईरान ने इस वक्त अपने मिलीशिया गुटों और मित्र देशों को एक्टिव कर दिया है। सऊदी अरब, जॉर्डन और मिस्र से भी इज़राइल को कड़वे शब्द ही मिले हैं। इस वक्त hezbollah भी एक्टिव है, इस वक्त सीरिया भी एक्टिव है, इस वक्त इराक में I S I S का खात्मा करने वाली फोर्स हश्द अल शाबी भी तैयार है, इस वक्त यमन भी एक्टिव है। सितंबर महीने में ही यमन ने अपनी मिलिट्री परेड निकाली थी और इस परेड में ऐसी ऐसी मिसाइल और ड्रोन दिखाए जो इस इलाके में अमेरिका और उसके दोस्तों को परेशान कर सकते हैं। यमन वो देश है जिसने पिछले आठ वर्षों तक सऊदी अरब और उसके पंद्रह साथी देशों से युद्ध लड़ा, जिस युद्ध में उसके खिलाफ अमेरिका भी रहा, ब्रिटेन भी रहा और इज़राइल ने भी यमन के खिलाफ मदद की। अब वही यमन अमेरिका और इज़राइल दोनों को ललकार रहा है। युद्ध की ऐसी ललकार, ऐसा गुस्सा, आप इस इलाके को पश्चिम एशिया कहकर बुलाइए, इसे खाड़ी कहिए या फिर मिडिल ईस्ट, नाम कितने भी हों, लेकिन इस वक्त यूक्रेन के बाद दुनिया का सबसे खतरनाक इलाका कोई है तो वो यही जमीन है। पिछले चार दशकों से यह इलाका युद्ध देख रहा है। यमन के इस मिसाइल का नाम है तूफान, जो एक हज़ार किलोमीटर की रेंज तक मार कर सकती है। इस मिसाइल से यमन ने सऊदी अरब को कई बार डराया है। इज़राइल को भी लगता है कि यमन को ऐसे और हथियार मिल सकते हैं और फिर वो उसके लिए खतरा बन जाएंगे। ईरान भी यही डर फैलाना चाहता है। जाहिर है कि इज़राइल के लिए ये एक नया फ्रंट साबित हो रहा है। अब गाजा के धमाकों ने hezbollah के साथ ईरान को युद्ध में कूदने के लिए तैयार कर दिया है। इसलिए इज़राइल और अमेरिका के खिलाफ उसका युद्ध किसी भी वक्त शुरू हो सकता है।
آمریکایی‌ها همونطور که گفتم پیام هایی رو میدن، به ما هم پیام دادن. پیامشون به ایران شامل تأکید بر خویشتن‌داری و عدم گسترش جنگ بود. ما به آمریکایی‌ها پاسخ می‌دهیم که ما به دنبال گسترش جنگ نیستیم، اما خویشتن‌داری نمی‌تونه یک جانبه باشه. شما نمی‌تونید به hezbollah لبنان پیش توصیه بکنید خویشتن‌داری بکنه، بعد به نتانیاهو بگویید دست شما رو باز می‌گذاریم، هر جنایتی رو می‌خوای علیه غیر نظامیان انجام بدهید.
Israel का दावा है कि hezbollah के पास करीब डेढ़ लाख रॉकेट हैं, जिसके टारगेट पर israel है। डेढ़ लाख रॉकेट क्या कर सकते हैं, इसका अंदाजा इस बात से लगाइए।
सात अक्टूबर को हमास ने israel पर एक साथ पाँच हज़ार रॉकेट दागे, जिसकी वजह से israel का आयरन डोम भी पूरी तरह से नाकाम हो गया। सवाल यह है कि अगर ईरान israel पर हमला करता है तो फिर क्या होगा?
ऐसे हालात में अमेरिका क्या करेगा, क्योंकि ईरान के आसपास अमेरिका के इतने मिलिट्री अड्डे हैं जहां से ईरान के खिलाफ हमले लॉन्च किए जा सकते हैं। इसलिए कोई शक नहीं कि गाजा में युद्ध के साथ साथ अब israel से पहले उसने अमेरिका के फौजी अड्डों को अपने टारगेट पर ले लिया है। ईरान के आसपास अमेरिकी सेना के कई मिलिट्री बेस हैं और इनमें कुल चालीस हजार से ज्यादा अमेरिकी सैनिक तैनात हैं। इसमें कुवैत में दस सैन्य अड्डे हैं और यहां अमेरिका के तेरह हजार से ज्यादा सैनिक हैं। बहरीन में अमेरिका ने बारह अड्डे बनाए हैं और यहां उसके तीन हजार सात सौ से ज्यादा फौजी तैनात हैं। सऊदी अरब में अमेरिका के दस मिलिट्री बेस हैं, यहां तीन हजार अमेरिकी सैनिक तैनात हैं। ओमान में अमेरिका के छह अड्डे हैं, यहां उसके छह सौ सैनिक तैनात हैं। संयुक्त अरब अमीरात में अमेरिका के तीन अड्डे हैं और यहां उसके पांच हजार सैनिक तैनात हैं। कतर में अमेरिका का सबसे बड़ा मिलिट्री बेस है और यहां तेरह हजार अमेरिकी सैनिक रखे गए हैं। ये वो देश हैं जहां से ईरान बहुत ज्यादा करीब है। लेकिन ये अड्डे भी ईरान की जद में हैं और इस वक्त israel तक उसकी मिसाइलों की रेंज में आ चुका है। ईरान के ड्रोन की रेंज भी बढ़ती जा रही है। अब पश्चिम एशिया के वो इलाके भी उसकी पहुंच में हैं जहां अमेरिका के अड्डे हैं और इस वक्त नेतन्याहू और बाइडन दोनों ईरान की बढ़ती ड्रोन पावर को लेकर काफी बौखलाए हुए हैं। अगर israel और लेबनान बॉर्डर पर युद्ध होता है और इसमें ईरान भी शामिल हो जाता है तो समझ लीजिए इन सभी अड्डों से ईरान पर हमले लॉन्च किए जाएंगे या फिर ईरान इनको अपने मिसाइल अटैक से मिट्टी में मिला देगा। ईरान पहले ही अमेरिका को अपने आसपास बर्दाश्त नहीं कर पा रहा और अब गाजा israel के बीच युद्ध ने युद्ध का एक नया बहाना दे दिया है।